Facebook dot com करके पेज हम ओपन करेंगे। उसके बाद हमारा पेज यहाँ पे ओपन होने के बाद हम क्लिक here template पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा पे टेम्पलेट्स का पेज ओपन हो जाएगा। क्रिएट टेम्पलेट पे क्लिक करने के बाद हम ट्रांजिशनल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम टेम्पलेट का नेम दे देंगे। ये टेम्पलेट हम Custome Template बना रहे हैं, इसलिए इसका हम नाम देंगे रिमाइंडर टेम्पलेट, राइट। अब हम लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेंगे, जिसे मुझे इंग्ल-, उसे इंग्लिश में बनाना है तो मैंने उसे इंग्लिश पे क्लिक किया। अब हम यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद दूसरा हमारा पेज ओपन होगा। जैसे हमारे पास ऑप्शन है हेडर, बॉडी एंड फुटर का, तो हेडर में हमें इस तरह से लिखना है कि जैसे हमें बहुत सारे मैसेजेस आपने देखे होंगे आते हैं कि आपकी टिकट बुक कंफर्म है, बस टिकट हो या फिर आपकी मूवीज़ की टिकट कंफर्म हो, तो उस तरह के मैसेज कैसे बनते हैं मैं आपको इस टेम्पलेट में समझाऊंगी। जैसे हेडर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम टेक्स्ट सिलेक्ट कर लेंगे और हम यहाँ पे हेडर का उसका नाम देंगे। जैसे हम नाम दे रहे हैं अभी बुकिंग कंफर्म्ड, ओके, इस, जैसे हम देंगे seat confirm, right, seat confirm हमने टाइप किया। उसके बाद हम बॉडी में लिखेंगे। यहाँ पे हम, मैं आपको एक अलग चीज़ दिखाऊंगी। हम यहाँ पे हम वेरिएबल यूज़ करेंगे। अब वो वेरिएबल किस तरह से ऐड करना है वो आप देखोगे। यहाँ पे your seat number add variable किया हमने, उसके बाद वो हमारा वन पे सिलेक्ट हो गया, राइट। अब हम दूसरा उसमें टाइप करेंगे। योर सीट नंबर के बाद हम टाइप करेंगे नेम। और हम ऐड वेरिएबल पे क्लिक करेंगे तो दो नंबर का वेरिएबल हमारा ऐड हो गया।
अब यहाँ पे हम लिखेंगे क्लास। ऐड वेरिएबल पे क्लिक करने के बाद थर्ड नंबर का वेरिएबल भी हमारा ऐड हो गया। ये वेरिएबल जब हम ऐड करते हैं तो ये उस काम में, उस टाइम में काम आता है जब हम एक्सेल फाइल अपनी अपलोड करेंगे। बॉन्ड्रिक्स के पैनल में जब आप एक्सेल अपलोड करोगे तो अब ये वेरिएबल अपने हिसाब से जिस रो में हमारा वेरिएबल होगा वो वहाँ पे एक्सेप्ट करेगा। फिर हम लिखेंगे यहाँ पे confirm in man power, confirm in man power event. उसके बाद हम फुटर पे टाइप करेंगे X Y Z mind power team. अब जो हमें बटन्स के ऑप्शनल दिए हैं हम उस पर देखेंगे कि दो ऑप्शन है, call to action and quick reply. यहाँ पे हम कॉल टू एक्शन पे क्लिक करेंगे। कॉल टू एक्शन में क्लिक करने के बाद हमें बटन का टेक्स्ट देना है। अगर हमें बॉडी में और एक्स्ट्रा टाइपिंग करनी है कि रिप्लाई विथ, चलिए हम टाइप बटन्स में ही देखते हैं। टाइप ऑफ एक्शन पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे बटन टेक्स्ट लिखेंगे कॉल नाउ. उसके बाद हमारे कंट्री कोड यहाँ पे INDIA सेलेक्ट कर लेंगे और जिस नंबर पे हमें कॉल चाहिए वो नंबर यहाँ पे हम टाइप कर लेंगे। ऐड अनदर बटन पे क्लिक किया, उसमें हमारे विजिट वेबसाइट है, तो यहाँ पे जो हमारा बटन टेक्स्ट होगा ये मेरा फ़ोन नंबर अगेन मैं टाइप करूँगी।
उसके बाद हम टाइप एक्शन पे देखेंगे कि विजिट वेबसाइट पे हमें सिलेक्ट करना है, राइट। तो विजिट वेबसाइट पे क्लिक किया, बटन टेक्स्ट पे हम देखेंगे कि मुझे क्या टाइप देना है। तो विजिट वेबसाइट, यूआरएल टाइप में हम देंगे स्टैटिक और वेबसाइट की यूआरएल टाइप कर लेंगे। अब मैं आपको प्रीव्यू में दिखाऊंगी कि ये किस तरह से शो करेगा। तो यहाँ से ये पूरा टेम्पलेट इस तरह से शो करेगा, your seat number, name and class and confirm in mind power event, right. और यहाँ पे अब हम उसे, उस टेम्पलेट को सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे सीट कंफर्म रिमूव करके हम बुकिंग कंफर्म कर देंगे, क्योंकि बुकिंग कंफर्म ज़्यादा सूट हो रहा है यहाँ पे। तो जैसे मैंने यहाँ पे बुकिंग कंफर्म चेंज किया तो आप प्रीव्यू में देख सकते हो कि वहाँ पे किस तरह से लिखा हुआ आ रहा था। अब यहाँ पे मैं उसे सबमिट कर दूँगी। यहाँ पे बॉडी में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं कि आपको वो राइटिंग में किस तरह से लिखना है। यहाँ पे मैंने उस टेम्पलेट को कंफर्म किया और आप देख सकते हो कि वो टेम्पलेट यहाँ पे कंफर्म हो जाने के बाद इन रिव्यू में आया होगा। तो लास्ट में देख सकते हो आप कि रिमाइंडर करके टेम्पलेट जो आया है वो इन रिव्यू में है, वो थोड़े ही टाइम में सब एक्टिव हो जाएगा। तो इसी तरह से आप मेरे न्यू वीडियो को देखने के लिए please subscribe my YouTube channel Easovation. Thank you.